नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज का हमारा dictation है Rajasthan High court STENOGRAPHER भर्ती 2020 न्यूज़पेपर की dictation है, जो कि 80 शब्द प्रति मिनट की गति से है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के dictation पाँच सेकेंड बाद। स्टार्ट। मौजूदा दौर में लोगों के बीच महामारी का भय जोरों पर है। सभी को चिंता सता रही है कि कब कैसी कैसी परिस्थितियों से गुजरना पड़ सकता है। इस कारण लोग बेहाल हैं। कोरोना के अतिरिक्त डेंगू, चिकनगुनिया और कैसी अन्य मौसमों के मुताबिक उत्पन्न होने बीमारियों की भी कमी नहीं है। इन बीमारियों से जूझने के लिए दवाइयाँ ज़रूरी हैं, लेकिन दवाइयों की बढ़ती दरों ने लोगों को जीते जी मारने की स्थिति पैदा कर दी है। महंगी दवाइयों ने लोगों के सामने यह सोचने की स्थिति पैदा कर दी है कि अब वह कितने दिन के मेहमान हैं। ऐसा सोचना स्वाभाविक है क्योंकि अब उनके पास संसाधनों का अभाव होता चला जा रहा है, जिससे वे अपने अमूल्य जीवन को खरीद सकते। विराम। यहाँ भाव यह है कि जीवन रक्षक दवाइयों के उत्पादन और लागत मूल्य से कई गुना अधिक मूल्य वसूले जा रहे हैं, जिसने लोगों के जीवन दशक बना दिया है। इस होड़ में शामिल बड़ी-बड़ी रसूखदार कंपनियों ने पैसे के बल पर डर दिखाकर या अन्य विधियों से डॉक्टरों पर अपना कब्जा जमा कर अपना कारोबार फैलाती हैं। जो डॉक्टर ऐसी कंपनियों से अनुग्रहित होते हैं, वे उनके अनुरूप ही अपनी कलम चलाते हैं। पैरा। बाजार में वैसे ही गला काट प्रतियोगिताएं चल रही हैं, जहां कोई हारने के लिए तैयार नहीं है। इस स्थिति में जनमानस के लिए तैयार की जा रही जेनेरिक दवाइयाँ उन तक कैसे पहुंचेगी और उन्हें कौन खरीदेगा, जबकि जेनेरिक दवाइयाँ काफ़ी सस्ती होती हैं और गुणवत्ता भी बराबर, फिर यह बाज़ार में सहज उपलब्ध क्यों नहीं होती? इसका कारण यह है कि जेनेरिक दवाओं के अच्छे बुरे के बारे में लोगों में भ्रम फैला कर इन दवाओं की विश्वसनीयता पर प्रश्न चिन्ह लगाया जा रहा है। बड़ी बड़ी कंपनियों के द्वारा अपने पैसे एवं रसूख के बल पर जेनेरिक उत्पादों को बाज़ारों में आने के पहले उखाड़ फेंकने का षड्यंत्र किया जाता है। दरअसल बड़ी कंपनियों द्वारा डॉक्टरों को बड़ी बड़ी और मोटी रकम गिफ्ट के रूप में या नजराने के रूप में दिए जाते हैं। इस पर कई बार सवाल उठ चुके हैं। दूसरी ओर जेनेरिक कंपनियां इस भीषण कारोबारी युद्ध में लड़ने की स्थिति में नहीं है। पैरा। ऐसी स्थिति में जनमानस को कैसी सुरक्षित रखा जा सकता है? इसके लिए सरकार को छोटे छोटे जेनेरिक दवाओं के विनिर्माता कंपनियों को प्रोत्साहित करने की ज़रूरत है, ताकि वे अपने उत्पादों को सरकारी अस्पतालों में खपत करा सके। बाज़ारों में एक मजबूत तंत्र के तहत बड़ी बड़ी कंपनियों के उत्पाद और जेनेरिक कंपनियों के उत्पाद पर मूल्य नियंत्रण का आधार बने। मूल्यों में भारी अंतर उत्पादों की विश्वसनीयता पर प्रश्न चिन्ह लगाता है। इस संदर्भ में लोगों को जागरूक करने की ज़रूरत भी एक महत्वपूर्ण हथियार है। डॉक्टरों को चेतावनी के साथ साथ जनमानस के लिए अच्छी सोच के आधार पर डॉक्टरी करने को सख्त निर्देश भी इस दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम हो सकता है। बस दृढ़ इच्छा शक्ति और ईमानदारी के साथ काम करने की ज़रूरत है। पैरा। जब तक आम जनता अपने अधिकारों के प्रति जागरूक नहीं होगी, तब तक वह हमेशा शासन प्रशासन की कठपुतली बनती रहेगी। राजनीति ऐसा क्षेत्र है जिसके माध्यम से नागरिक लोकतंत्र में अपनी भागीदारी करते हैं। क्या क्या समस्याएं किसान, श्रमिक, युवा आदि को हो रही है, केवल वे ही जानते हैं। राजनीतिक पार्टियां अपने स्वार्थ के लिए सारे आयामों को सही ठहराते हैं, समस्या की अनदेखी करते हैं और इस तरह लोगों के दिमाग पर बोझ बनाए रखते हैं ताकि वे समस्या के मूल कारणों की पहचान नहीं कर सके। पूर्ण विराम। आशा करते हैं आप सभी को dictation पसंद आई होगी, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें और चैनल को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।